नमस्कार, Capital TV Bihar का खास शो पाटलिपुत्र की पॉलिटिक्स देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। JDU Bihar के साथ UP और Jharkhand में भी Lok Sabha चुनाव लड़ने की तैयारी में जुट गई है। पार्टी के रणनीति के तहत Bihar के CM nitish kumar Bihar की यात्रा के साथ साथ Jharkhand और UP में भी चुनावी रैली करेंगे। रैली की शुरुआत December महीने से ही हो जाएगी। हालांकि किस राज्य में कितनी रैलियां करेंगे इसकी जानकारी फिलहाल पार्टी की तरफ से नहीं दी गई है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा ने बताया कि UP और Jharkhand में नीतीश कुमार रैली करेंगे। उन्होंने कहा कि रैलियों का प्रोग्राम तैयार किया जा रहा है। वहीं JDU की उत्तर प्रदेश इकाई मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से लगातार UP के फूलपुर Lok Sabha क्षेत्र से चुनाव लड़ने का आग्रह कर रही है। आज इसी पर चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए मेरे साथ इस शो में मौजूद है कैपिटल टीवी के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
एक बार फिर से चर्चा जोरों पे है कि फूलपुर से Lok Sabha चुनाव लड़ने के बाद तेज हो गई है नीतीश कुमार
देखिए, मुझे समझ में नहीं आता है कि इस तरह की खबरें क्यों प्लांट की जाती हैं।
की। जी
भाई, कोई अखबार, कोई रिपोर्टर, उसको तो अंतरात्मा से आवाज आती नहीं कि भाई नीतीश कुमार, भाई सपने में आपने सोच लिया कि भाई नीतीश कुमार फूलपुर से लड़ेंगे। फूलपुर एक स्ट्रेटेजिक जगह है, उसका एक इतिहास है, उसका एक सिंबल है, और नीतीश कुमार वो वहां से लड़ेंगे, ये खबर प्लांट किया जाता है, ये बताया जाता है JDU वालों की तरफ से।
हम्म।
पत्रकार सब जो पहुंचते हैं तो ऑफिस में ही कोई बता देता है कि नीतीश बाबू इस बार शायद फूलपुर से लड़े, Bihar से क्यों नहीं लड़ रहे भाई?
हम्म।
भाई Bihar से क्यों भाग रहे हैं आप? फूलपुर में क्या हो जाएगा? अकेले छोड़ दिया जाए, नीतीश कुमार की कितनी सीटें आएंगी पता नहीं। मैं कल ही बात कर रहा था सम्राट चौधरी से, उन्होंने कहा भाई खाता नहीं खुलेगा। 2014 में भी इनके दिमाग में भूत सवार हुआ था। ये वो इंटरव्यू आप कल शाम में 5 बजे देखिएगा। वो कह रहे कि भूत चढ़ा था तो अकेले लड़े थे, 2 सीटें आई थी।
हम्म।
उसके बाद से फिर अभी ये हुआ है, लेकिन अभी जो है थोड़ा सा माहौल चेंज इसलिए है क्योंकि इनके साथ अभी lalu yadav है। अब lalu yadav कितना इनको भाव देंगे, समर्थन मिलेगा, कितना इनके अपने वोटर्स जो इनके साथ रहेंगे, या जो lalu yadav के जो वोटर्स हैं वो कितना नीतीश कुमार को वोट करेंगे, ये सब if and buts, ये तो कयास लगाने की चीज है। लेकिन सवाल ये है, आप उत्तर प्रदेश जा क्यों रहे हो?
हम्म।
लास्ट आपने कब चुनाव लड़ा था बिहार में? कब आप पॉपुलर मैंडेट से चुनाव लड़ करके आप लोअर हाउस में आप आए?
जी।
कब आप, भाई Lok Sabha में चुनाव में तो हमें बचपन में हम लोग छोटे बच्चे हुआ करते थे, तो lalu yadav की पार्टी का व्यक्ति जीत गया था नीतीश कुमार से। तो एक कहानी है, ये आम जनता के बीच की कहानी, इसका कोई जो होता ना राजनीति की कहानियां होती, जो मसाला कि lalu yadav का कोई पार्टी का आदमी जीत गया, वो हाथी वाथी पे सवार होकर के जाने लगा, फिर मालूम चला कि नीतीश हार गए हैं, तो lalu yadav ने कहा फिर से रिकाउंटिंग करवा दो, और नीतीश कुमार को जितवा करके उन्होंने भिजवा दिया था दिल्ली। हकीकत है इसमें, क्योंकि बड़े बड़े पत्रकारों ने बताया कि भाई वो फिर रो रहा था कि भाई ऐसा क्या हो गया, हमसे क्या गलती हुई कि भाई, तो ये वो जमाना था। लेकिन सवाल ये है कि अगर आपको प्रधानमंत्री बनने का इतना शौक है और इस strategy से आप जा रहे हैं, तो आप ये समझिए कि नीतीश बाबू ना घर के रहेंगे ना घाट के रहेंगे।
हम्म।
कारण UP वालों को जाकर के क्या बताएंगे आप?
जी।
दिक्कत क्या है, ये फूलपुर समझ लीजिए है क्या। राजनीति तो बहुत खराब चीज है ना, लोगों का दिमाग खराब कर देती है। अब जैसे दिल्ली में जो बैठा हुआ चीफ मिनिस्टर, उसको लगता है कि वो जवाहरलाल नेहरू है, भारत को नंबर वन बनाएगा, कोई निर्माता है, उसके अगल बगल वाले वो नेहरू बन गया तो अगल बगल वाले कोई अपने आप को भगत सिंह, एक भगत सिंह गया हुआ जेल में, संजय सिंह, कोई जो है अपने आप को पटेल समझता है वो भी जेल चला गया है, मनीष सिसोदिया। ये सब बैठते डिस्कस करते हैं। जब आदमी मैग्लोमैनिया हो जाता है, दिमाग में फितूर चढ़ जाता है, क्या मैं वेरी ग्रेट मैन, तो इस तरह की हरकतें करते। फूलपुर क्यों? फूलपुर से जवाहरलाल नेहरू चुनाव लड़ते थे।
हम्म।
आप देखिए कहां से कहां कनेक्शन है। तो मैसेज जाएगा, अरे मैसेज जाने का समय खत्म हो गया, परफॉर्मेंस क्या है? फूलपुर में कुर्मी है कुछ, जात के नाम पे पहुंच गए आप वहां पे, वहां से चुनाव लड़ेंगे।
हम्म।
और मैं आपको बता दूं, ये खबर अभी आई है, हम लोग तो खबर से रूबरू होते रहते हैं। छह महीना पहले भी जब ये मीटिंग वीटिंग शुरू हुई थी, उस समय भी UP का इनका जो JDU का अध्यक्ष है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि भाई फूलपुर से लड़ेंगे नीतीश कुमार, और उससे क्या होगा, UP में माहौल बदल जाएगा। भाई बिहार में तो कोई पूछ नहीं रहा, UP में माहौल बदल जाएगा, ये कैसे होगा? कांग्रेस पार्टी क्या, अब खैर वो सारी चीजें अलग छोड़ दीजिए, UP से जाकर के लड़ेंगे। एक तो इनके इंडिया अलायंस का जो सबसे बड़ा लीडर है UP छोड़कर वायनाड चला गया, तो वो उससे मैसेज खराब चला गया, कोई बताया होगा, कोई समझाया होगा, तो भाई कोई ना कोई जो प्रधानमंत्री का उम्मीदवार जो है UP से ही होना चाहिए।
हम्म।
मोदी जी आए थे, तो मोदी जी आए थे तो मोदी जी के पीछे काम था। गुजरात में उन्होंने क्या काम किया, गुजरात मॉडल की चर्चा हो रही थी।
हम्म।
और दिल्ली में यह दलाल पत्रकारों का जत्था उस वक्त 2014 में Nitish model versus Modi model, Google कीजिए मिल जाएगा। कैसे अजब अजब किस्म के लोग हैं देश के अंदर। बिहार जो है नरक बना हुआ है और नीतीश मॉडल की चर्चा हो रही थी।
अब क्यों नहीं हो रही है नीतीश मॉडल की?
भाई कहां जाएंगे ये सब? माल खाया, आर्टिकल लिखा, घर में बैठ गए। मुझे बोलने में जरा सा भी संकोच नहीं होता, क्योंकि ये काम, ये बिहारियों के साथ ये भद्दा मजाक किया गया। हमारे ऑफिस में तो ज्यादातर लोग बिहार से ही हैं। क्यों है यहां पे? क्योंकि बिहार में कुछ नहीं है इसलिए ना।
जी।
बिहार में कुछ नहीं है इसलिए बिहार मॉडल। मैं तो नहीं देखता कोई गुजराती दिल्ली में भटक रहा हो नौकरी के लिए। हम तो नहीं देखते कोई तमिलनाडु का भटक रहा हो।
जी।
बिहारियों को भिखमंगा भिखमंगा बना दिया, जहां था हैदराबाद चले जाओ, वहां बिहारी जो है रिज्यूम लेकर के लाइन में खड़ा है। ये सेकुलरिज्म चाटेंगे क्या हम लोग? प्रधानमंत्री बनने का बिल्कुल एक से एक प्रधानमंत्री के कैंडिडेट है, ममता बनर्जी भी है, बंगाली सब भी। पहले हम लोग बच्चे थे तो बिहार में लोग कलकत्ता काम करने जाते थे, अभी देखते हैं भटक रहा है बंगाली सब भी। दुनिया आगे जा रही है, बिहार के लोगों ने बैक गियर में क्यों? तो किसी को प्रधानमंत्री बनना है, किसी को मुख्यमंत्री बनना है, काम नहीं करना है। तो भाई UP की जनता भी पूछेगी ना कि भाई बिहार से क्या करके आए हो जो यहां पे क्या कमाल करोगे।
हम्म।
चुनाव तो खुद आप लड़ते नहीं, और अचानक से जो है प्रधानमंत्री बनने का सपना लेकर के आप जो है, तो this is, इसको कहते हैं कि आउटराइटली, इसको कहते हैं कि भाई बदबूदार राजनीति इसको कहते हैं।
Jharkhand में भी रैली करने की बात कर रहे हैं।
भाई Jharkhand के क्या कर लेंगे? Madhya Pradesh में तो चुनाव लड़े आप, कितना वोट आया बताते भी शर्म आती है।
हम्म।
एक और प्रधानमंत्री दिल्ली में बैठा हुआ है, इन लोगों को काम धाम नहीं करना है। भाई काम ऐसा कीजिए कि देश की जनता ये कहे कि ये देखिए ये बिहार को इसने चमका दिया, ये व्यक्ति काम करने जानता है, इस व्यक्ति पे भरोसा किया जा सकता है,
हम्म, उस बेसिस पे आप आगे बढ़ सकते
उसके बेसिस पे आप आगे बढ़िए तो बात समझ में आता है। लोग बिहार छोड़ छोड़ के भाग रहे हैं, वापस वही पुराने दिन आ गए, छोड़ छोड़ के भाग रहे हैं सब। क्यों भाग रहे हैं? क्योंकि वहां कुछ है नहीं, कुछ बचा नहीं है।
जी।
बेचारे स्टूडेंट्स को देखिए, कोचिंग कर करके जिंदगी खराब कर लिया, और कोचिंग में भी क्या व्यवस्था, क्या किस तरह का व्यवस्था है, क्या है नहीं है।
किसी का फ्यूचर सिक्योर नहीं है।
शिक्षकों तक का सिक्योर नहीं है जो किसी और का सिक्योर करे।
और भाई किसी का कुछ वहां कुछ है ही नहीं तो होगा क्या भाई? काम करने में किसी को मन लगे तब तो, किसी को प्रधानमंत्री बनना है, किसी को मुख्यमंत्री बनना है, कोई अब lalu yadav जी है वो भी वहां पे बैठ करके भाई खड़गे जी ने घोषणा की भाई छह तारीख को मीटिंग करेंगे, सब लोगों ने मना किया ये आगे आगे भाई हम सत्रह तारीख को बुलाएंगे, भाई सत्रह तारीख को मीटिंग, भाई कौन पूछ रहा है भाई? काम हो नहीं रहा, कुछ हो नहीं रहा, कोई नया आइडिया नहीं, कोई नया इन्वेस्टमेंट नहीं, लोग जो है डिप्रेशन में रह रहे हैं वहां पे, और नीतीश बाबू को प्रधानमंत्री बनना है।
तो lalu yadav क्यों आगे आगे इतना बढ़?
भाई lalu yadav को कांग्रेस के वो पालनहार है, क्राइसिस में आती है कांग्रेस पार्टी तो वो उनका काम है, तो खैर को, कोई बात नहीं, वो तो रिटायर्ड हट आदमी है, वो अपना ये सब करते रहे। लेकिन बाकी लोग जो लोग एक्टिव है, जिनके ऊपर जिम्मेदारी है, वो क्या करेंगे? वो कुछ नहीं करेंगे। तो यही त्रासदी है, Bihar में कुछ हो नहीं पाया तो UP में जाकर के जो है वो जवाहरलाल नेहरू के कंस्टिट्यूंसी से लड़के प्रधानमंत्री की दावेदारी ठोकेंगे।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो नीतीश कुमार से JDU की उत्तर प्रदेश इकाई लगातार UP के फूलपुर Lok Sabha क्षेत्र से चुनाव लड़ने का आग्रह कर रही है। बता दें कि नीतीश कुमार से UP में चुनाव लड़ने के साथ साथ रैली करने की भी मांग की गई थी। प्रतिनिधियों के साथ नीतीश कुमार की अलग से बैठक हुई थी। इसमें उन्होंने उन्हें आश्वासन भी दिया था कि वे December में UP में रैली करेंगे, जिसके बाद अब कयासों का सिलसिला तेज हो गया है। आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहिए Capital TV Bihar. नमस्कार।
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम Bihar से हैं। कैपिटल टीवी पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं Bihar पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम Bihar से हैं।